आपके लिए 92 न्यूज लाया यूट्यूब पर एंटर्टेन्मेंट, बेश्चुमा टॉक्शोज और फेवरिट विडियोज, अपने पसंदीदा प्रोग्राम्स देखने के लिए अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद अब्रेट्स जानने के लिए बेल आइकन क प्रोग्राम्स देखने के लिए अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। एक तो यह है कि डेफिनिटली इस वक्त मुल्क सियासी, इंतजामी और मौशी बहरान का शिकार है, लॉइन ओर सिचुएशन भी आप देख रहे होंगे, ऐसे मौके पे एक स्टेबल गॉर्मन्ट की बहुत जरूरत है, अलेक्शन दोहजार अठारा जो सिर्फ दस नौ दिन बाकी रह गया है, तो एक साफ शफाफ एलेक्शन होता कि एक जम्बूरी अवामी हुकूमत आए, जो मौशी, सियासी और इंतजामी जो बहुत शदीद बहुरान है, उसको हल कर सके, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट अपना रोल अदा कर रही है, और अफाजर पाकिस्तान अपने बहुत जादा रोल अदा कर रही है, दूसी तरफ जो बहुत इमपॉर्टन बात आगई है, वो यह है कि जी इस वक पाकिस्तान के दोग़ाजर एटारा के इलेक्शन को सबुताश करने के सिलसिले में जो खचात अलेक्शन कमिशन ने किये थे, कि दोग़ाजर एटारा के ए पुद्पुश हमले में अकरम दुरानी साथ पे हमला हुआ लेकिन अल्ला ताला ने उनको महफूस रखा और उसके बाद सिराज रईसानी जो हैं वो शहीद हुए एक बहुत बड़ा पाकिस्तानी मोहिब बतन जो हमारे हारून बलोर की तरह बलुचिस्तान में जिसने उस वक बड़ा पाकिस्तान का जंडा थामा था जब बलोर की तरह बहुत तकलीव देते उस सिराज रईसानी को भी शहीद कर दिया गया अब यह एक चैलंज हो गया है बहुत बड़ा चैलंज है सरिफ यह सीकेडरी फोर्स का चैलंज नहीं है, यह सियासत दानों का भी पाकिस्तान कि मुईब वतन अवाम कभी, सियस्तदानों कभी, अलेक्शन कमिशन कभी और निगरा हुकूमत कभी, ये बहुत बड़ा फर्ज है, कि अब इस 2018 के elections को अपने वक्त पे कराये जाए और ना सिर्फ ये वक्त पे कराये जाए बलके पुरामन कराये जाए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज अब सामने आ गया एक तरफ एक स्टेबल हुकूमत चाहिए मुल्क को तवाम बौरानों से निकालने के लिए और दूसरी तरफ इन बैनलगवामी ताकतें दुश्मन ताकतें जो मुल्क में 2018 के election को सबोताज करना चाहती है इनको शिकस देना है और election को अपने वक्त पे कराना है इन तवाम की भारी जिमेदारी होती है मेरे पास जो आज गेस्ट हैं उनके उनसे निसे हम बात करेंगे मेरे पास इस वक्त पास जो है वो मौझू है जनाब सैनिटर अन्वर अनवर अन्वारुला काकर साथ आपका बहुत श्क्रिया सब्झान बलोचिस्तान अमावी पार्टी आपका श्खकर आपका जयन और उनका भी बहुत शुक्रिया मेरे साथ होंगे सेनेटर इल्यास बलोर साव अवमी नेशनल पार्टी के आपका भी बहुत शुक्रिया और मेरे साथ नवाबजादा जमाल रईसानी साथ जो के फर्जन हैं शेहीत सिराज रईसानी के वो भी लाइन पे हैं उनसे भी हम बात करें और इसके बाद लेफटेंट जरनल नईम खालिद लोधी निग्रा वजीर दिफाः वजीर दिफाई पैदवार वजीर एविएशन एडवाइजर नेशनल सेक्रिटी साबिक सेक्रिटी दिफाः वो भी साथ होंगे मैं सबसे पहले आजम खान साब की तरफ आ जाता हूं कि बहुत मसरूफ होंगे इसलिए मैं चाहूंगा कि मैं उनका पॉइंट आफ यू भी ले लूँ आजम खान साब मेरी आवाज आ रही है आपको जी जी कुछ का आवाज क्लियर नहीं आ रही है कट कटिंग हो रही है दिश में अच्छा आजम खान साब आप ट्रेवलिंग में होंगे बाराल मैं कोशिश करूँगा कि आप तक अपनी आवाज पहुँचाओं हालिया इस वक्त आप देख रहे हैं कि 2018 के इलेक्शन बिल्कुल करीब है और जिस तरह इलेक्शन कमिशन ने कहा था कि जी बैनलकौामी ताकतें दुश्मन ताकतें 2018 के इलेक्शन को सबोताज करना चाहती हैं वो हम देख रहे हैं कि दो हमारे बेहतरीन सियासदान मुवववतन सियासदान जिन्हें शहीत कर दिया गया और अकरम दुरानी साहब पे हमला हुआ लेकिन वो महफूज रहे तो आप निग्रा वजीर दाखला हैं इस सलसले में आपसे जरूर पूछना चाहूंगा कि इन किसम के खचात और थ्रेट्स जो सारी मौजूद हैं इसके उपर निग्रा वजीर दाखला की हैसियस से आप किस तरह के इंतजम कर रहे हैं ताके इन ख़ंचात को इन फ्रैट्स को रोका जा सकी. जी देखिए, एक तो मिनिस्टरी ओफ इंटीरियर जो है, वो उसके सब से पहले जनुजारी है, इंटरिल सेकेरिटी ओफ पाकिस्तान. पाकिस्तान की सेक्यूरिटी को हम बरकरार रखें और संबादें यह लेकिन इसके साथ-साथ नहीं कहूं कि यह आपको के यह लाइन ओर्टर के जो सब्जेक्स है यह थार्वी एमेंडमेंट के बाद यह डिवाल हुआ है तू प्रोविंसे प्रोविंशल गर्मेंट को डिवाल हुआ है और लेकिन इसको यह मतलब है कि हम हज़िवजारी नहीं कभूल करते हैं देट देट रिस्वांसिबिलिटी और जो लाइन ओर्डर की है वो प्रोविशल गर्मेंट की है प्रोविशल गर्मेंट की है हम इंप्रियर मिनिस्ट्री और हुकुपत पाकिसान जो है इसके लिए हमने काफी अगदामात की हैं इलेक्षण कभिशन पाकिस्तान के साथ कोडिनेशन की है मिनिस्ट्री और प्रोविशन मिनिस्ट्री के साथ कोडिनेशन हम कर रहे हैं ICT Islaamabad territory के साथ कर रहे हैं और सबकों हम सबसे टरहे हैं कि इलेक्शन के कॉंड़क्ट सही तरीके से हो जाए और पीस्फुली हो जाए और उसके साथ-साथ हमने एक एलेक्शन कोडिनेशन और फेसिलिटेशन सेल भी बनाया हुए एल्टीजे मिनिस्टी में जो राउंड अक्लाक 24 गंटे और साथ दिन एक्टिव कोडिनेशन कर रहा है स्टेक होडर के साथ और इसमें सुभाई हुकूमतों के अलावा इलेक्शन कमिशन शामिल है मैक्टा शामिल है सारे इजारे जो भी लाइन आडर से दील कर देने वो शामिल हैं इसमें तो यह तो इसमात हुए और इसके साथ साथ जो सिबल आंट फॉर्सिस हैं हमारे उनकी डिप्लाइमेंट भी हमने की है प्रिविशल गर्मिल्स के रिक्वेस्ट पर जो भी उनकी ज़रूरत है उनको इसके अलावा यह हमारे मिनस्टी में सेक्रेटरी और में हमेशा अवेलिबल रहते हैं वीडियो कांफेंस के लिए अब यह हमें वीडियो कांफेंस की है सारे की सेक्रेटरी इंस्पेंटर जेनल पुलीस और सब के शाथ वीडियो कांफेंस करके लास्ट मीटी में 11 जुलाइगो की है और इसके बाद भी हम करते रहेंगे डेली बेसिस पर वारे कंट्रूरूर में से इसका थोड़ा सा हमें यह भी बताइए कि अब दो बड़े साने हुए हैं एक विलोचिस्तान में सिराज रईसानी साथ बड़े बहादूर हमारे रहनुमा थे और दूसरा हारून बलोर साथ वो बहादूर बहादूर रहनुमा थे क्या आपको इसके पीछे क्या मिला सर कोई आपने इंक्वाइरी की कोई पता चला कि कौन लोग थे जिन्हों ने ये खुदकुश हमला किया किस तन्जीम से तालुख था और ऐसे आइंदा आने वाले ऐसे खुदकुश को आप किस तरह रोक सकेंगे ये कुछ इसके ये ये बहुत अफस्वाइब है और बहुत अफसोस हुए है सब को इसे किये हारून दिलोर और रईसादी साब बड़े मोज़वत नों से और खुद शुकर है कि दुरानी साब को ख़दा ने बचा लिया है कि कि पुश्रीद में उसलिए हम भगों है और इंक्वारी तो चुरू है हो रही है जो इनिशिल इकलाइब है हमारे पास हभी कंफर्म नहीं है लिकिन जो विलोर साबकर वह इंस्यंट हुआ उसमें तो ताहिशा पान का हाथ में गाता है और ये रहिसानी साब कर दो इसमें अचलưa और मेरे लिए अधिन नहीं हैं अभ ज़सको करें लोया है और मकी हैं, किन अफिन तौन हैं और वारा में, कि अभी तक हमारी लोग केपी की पुलीस है और सिंद की पुलीस जोनों ने सेक्यूरिटी प्लैन्स बना रहे हैं और इसमें जो जो है चीजे हैं वही है कि सारे जितनी कैंडिजेस हैं उनको लेटर्स एशु कर दी गए हैं कि आप जब अबनी रेली जब निकालते हैं मीटिं सब्सक्राइब करें अबने स्टेशन और इसमें इलेक्शन कमिशन को जो पॉर्डव कॉर्ड़क्ट है उसके मुताद पर निक निक चाहिए होता है छोड़ी कॉर्लर मीटिंश की और तीन दिन करनों से चाहिए हैं मेरा खैल है उनकी ट्रेवलिंग में थे आजम खान साब आपका शुक्रिया ने अपना एहम टाइम हमें दिया मैं इस वक्त सेनेटर लियाज बलोर साब इसक्तालाएं पर यह बहुत बड़ा आथा इदर भी वह बलोचिस्तान पर भी वह अभी मैंने आजम खान साब को लिया था वजीर दाखला को आपने उनकी गुफटगू सुन होगी क्या समझते है सर इस वक्त यह जो आटैक है यह अकरम दुनानी साफ पे भी हो रहा है जो राइट विंग के हैं लेफ्ट मसलें बलोर साफ पे भी हो रहा है सौफ्ट कॉर्णर यानि आपके रही सानी साफ पे भी हो रहा है जबकि 2013 में हमने देखा था एक खास सुनी जो उन्होंने कहा है कि पिसावर में बलोर साफ के जो है वो कोई दैस का क्या कहा है उन्होंने पड़ी है जी उन्होंने कहा है कि जी बलोचिस्तान का उन्होंने कहा है कि जी बलोचिस्तान का उन्होंने कहा है कि सिराज का उन्होंने कहा है कि शायद उनका ये कहना है क ये दाइश का इखदाम लगता है, इसमें रौ भी इन्वाल्व हो सकती है और हारून ब्लोर के अवाले से उनका कहना था कि अभी तक अब्तदाई तफ्टीश के अवाले से ये तहरी के तालबान पाकिस्तान को जा रहा है ये कहा है उन्हें? तो वो चला गया उसके जाने के बात अगर ये लाइटर्स हमें बेज देंगें, नोटर्स देंगें, अब मैं वहाँ उसकत खुद भी मुजूद था तो फूट के फैसले में मैं बैठा वाज़ता है, तो उसमास फूट के फैसले मैं नहीं बचा, देखा उतना है हाविस्त गुरमो ने थे इक बाल किया, उसे अंदर गदर रगा साथ प्लास होते हैं उनके पास उनको पोदीуз होती है पृषिक नेरेग होदी बैलेगे वापस अपने सेकूर्डी बारेगे लोग है आपनी पृषिज अबेनी बैलेगे तो आप हमोटिके उन्हें के ठीज़ो भाण किया एक हो होमरेसो को आडर कर देखे कि यार भी से सारे जैसे पूर्डि वापत लेने। तो ठीच पार, ये तो आपने लेसन दे दी है क्टारिनिस को, लेसन तो किल, एनॉंस यो किया है आपने, एनॉंस में मुझे बहुत सफ इत्राज है, कि एनॉंस किया है, मेरे बच्छे को जो शही हुआ है, और को शहीद हुआ है ए ब्रिलियन तर इन मेरे सियासेडा नहीं अबर रहा था श्यासर में एक जा ला था उपर अफशिस्टिन भी आ उपर जा रहा था तो उसको शहीद कर दिया जा गये तो मैं क्या बात्तू नहीं कुसके आगे मैं रहूँ मैं किसके आगे रहूं? पुझे बताए मैं किसके आगे रहूं? जाने साथ, बाद ये नहीं है. बाद ये है कि हरे कामे को अपने एरिया में रहना चाहिए. दुनिया में ये है कि जज नेवर स्टीक, जज़िशियन स्टीक आलविस. मैं मिस्ट अनरेबल जिव जश्र साथ ये क्यों फैसले करते हैं? लगा वास्ता है, लगा बच्चों का भी वास्ता है कि ये फैसले ना करें हैं? नहीं समझता है. शहीद सिराज रही सानी के शहीद सिराज रही सानी साथ जो हैं वो बहुत खटकते थे भारत को और मुल्क दुश्मन लोगों को. जी नवाब जदा जमाल रही है आरी है आपको? असलाम आलेकुम जी आरही है. अब मेरा आप से सवाल है. पहले तो आपको सलाम है जिस तरीके से हारून बलोर साब के लिए उनके सारे लोगों को सलाम है. उसी तरह आपको भी सलाम है कि आपके वालिद साहब जो हैं जिनोंने बलोचिस्तान में बड़ी मुश्किल हालात में पाकिस्तान के साथ खड़े और हमेशा उन्होंने पाकिस्तान के लिए स्टेट्मेंट दिया और मुल्क दुश्मनों को ललकारा. और मेरा जो आप से सवाल है सर, इस सलाम के साथ साथ कि आपके वालिद पहले आपके भाई एक दहशतगर्दी में शहीद हुए, फिर आपके वालिद साहब को दहशतगर अपने वालिद और अपने पाई पर फखर है कि उन्होंने अपनी जान इस पाक वतन के लिए कुर्बान किया और मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि अबीवी मेरे मेरा हुसला बीवी बुलन है, मैं भी स्यार हूँ कि अगर पाक वतन मुझ से कुर्बानी मांगता है तो मैं भी कुर्पानी के लिए क्यार हूँ I'm very proud to be a Shaheed brother to be a Shaheed son and I'm always standing against the terrorists who are trying to damage and destroy our motherland and inshallah I'm a Shaheed that I'm a Shaheed in Pakistan and I'll always be and I'll be अजज़र एक चीज़ यहां पर पूछना जाऊंगा कि आपके वाली साथ खुलकर भारत को निशाना बनाते थे और इस सिलसले में यही बात की जारी है कि इस हमले में जो कि यकीनन मस्तूम काई एक नुमाइंदा इन्होंने चुना लेकिन इसके पीछे मुल्क दुश्मन और भारत इसमें इन्वाल्व है जो नज़र आ रहा है जैसे कि अभी आजम खान साब ने भी कहा कि रो इन्वाल्व है क्या मैसेज देंगे आप भारत को सर्थ मैं यह किना चाहूंगा कि मेरे वालिद इस टार्गिट प्रॉड़ पाकिसान जिन्दाबाद मेरे वालिद के बाद मैं हूँ और मैं इनका मिशन आगे बढ़ाँगा अपने बाजू बाजूं के साथ अपने वालिद की जानेशीन के साथ हम और भी मोब बेवतन हुए है यह शहादत कौम की हयाद है और हम और भी पाकिस्तान जिन्दाबाद कहेंगे और आगे भी कहता जाएंगे अज़र जो बलोच नौजवान इस वक्त गुमरा होकर भारत से जाके मिल गए हैं उनको कोई मैसिज देंगे आप बहुत यंग हैं बहुत बड़ा जजबा है आपका आपने पाकिस्तान के लिए दो बड़े खुर्बानी दिये वालिद की और भाई की आप उन बलोच नौजवानों से क्या कहेंगे मैं यह कहना चाहता हूँ कि जैसे भी पाकिस्तान हो यह हमारा वतन है पैदा यही हुए हम मरेंगी यही यह हम जिदर भी हो हम अगर पाकिस्तान से बाहर हैं लेकिन पाकिस्तान हमारे अंदर है तो मैं उन्हें यह कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान is everything for us वो हमारे लिए हर चीज़ है पाकिस्तान जिन्दाबाद बहुत शुक्रिया आपका नवाबजदा जमाल रईसानी साब आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया अपने जजबात को हाला के हम सब की आँखों में आसे कि एक बहुत ही जिस तरह हारून बलोर साब शहीद हुए उसी तरीके से सिराज रईसानी साब शहीद हुए ये दो कीमती हमारे नए जवान सियस्तदान हमारे आने वाली रहनुमा जो है आपके तो बहुत बड़ी नुखसान हुआ है लेकिन आपका होसला देखकर हम सब का होसला बहुत बलंद होता है आपका बहुत शुक्रिया नादिनी छोड़ी सब ब्रेक में जाएंगे फिर हमारे पास बहुत एहम मेमान दूसरे भी हैं उनसे हम बात करेंगे वेल्कम बैक मैं इससे पहले के मैं काकर साब की तरफ आँ उनका एक बड़ा एहम पॉइंट आफ यू लूँ मैं जरा मिनिस्टर साब मौजूद हैं लेफट इन जनरल नाईम खालिद लोदी साब उनसे बात कर लेता हूँ नेम खालिद लोई साब आप एक तरफ डिफेंस के जाहर है फाज के हवाले से आपका बड़ा तजर्बा भी है रहे भी हैं आप सेक्टरी भी रहे हैं डिफेंस मिनिस्टर भी इस वक्त हैं इसके साथ साथ इस वक्त निगरा हुकूमत भी है तो यह जो हालिया दहशत गर्दी आई है सर और इसमें दो बहुत एहम अटेम्ट हुए हैं जिसमें हमारे दो लोग शहीद हुए हैं क्या समझते हैं सर निगरा हुकूमत इस वक्त इन चीजों को कैसे देख रही है सर और खास तर पे इसके साथ साथ फॉज जो बहुत ज़्यादा इन्वाल्व है एक्स्टरनर इंटेल्वेंट थ्रेट्स में एलेक्शन्स में और ये सारे चैलेंजिस भी सामने आ गए हैं जी बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो ये वाकियात बहुत असोसनाक हैं हम दोनों फैमिली रैसानी फैमिली बिलोर फैमिली दोनों से इज़ारे हम दर्दी भी करते हैं लेकिन आप ये देखिए अब्याप जूनियर रैसानी का इंटर्वीव ले रहे थे जमाल साब का तो किस पामर्दी से वो जवाब दे रहे थे हाला कि वो भी थोड़े कम सी नहीं है इसी तरीके से बिलोर फैमली की तरफ से जो जवाब है इसका ये मतलब है कि इनके गम के उपर हावी है पाकिस्तान को इन्होंने फौकिट दी है अपने गम के परॉल दो हमारे दिल तो कट कट गए है और बहुत हमें अफसोस है कि ये क्या हुए और दूसी बात ये है कि मेरा ख्याल है कि बात तो ये दुरुस्त है कि हम जब कोई एक वाकिया होता है तो उसके मकाबले में आठ से नौ से दस वाकियात हम प्रिवेंट करते हैं जो सिक्यूरिटी फोर्सेज है बहुत आपने देखा होगा असला पकड़ा जाता है माइन्स पकड़ी जाती है लेकिन फिर भी जिस्टिफिकेशन नहीं है जो ये वाकिया पेश है और मेरे खिया है कि बलुच्तान हुकूमत ने भी एंक्वारी का हुकम दी है जिएच की भी इंक्वारी कर रहा है और अगर कोई लैपस डैफिनिटली लैपस है तो ऐसा बात हुई है तो लैफ जहां भी पाया गया उसको जरूर मेरे ख्याल है कि लोगों को सजाएं देनी चाहिए इसमें कोई नर्मी नी बरतनी चाहिए लेकिन मैं एक बात आपके नाजरीन को और आपको बताना चाहूंगा डॉक्टर साब हमारा मकाबला किन लोगों से है दुनिया की सबसे बड़ी ताकत इस रीजन की सबसे बड़ी ताकत भारत उनका एका कुछ प्रॉसियों का उनके साथ मिल जाना और आपके आपकेले उन से पामर्दी से मकाबला कर रहे हैं फिर उन्होंने ये टाइम चुना है इसमें इंटरेम हकोमत या नॉन इंटरेम हकोमत की बात नहीं है इसमें इलेक्शन्स का टाइम है इसको आप जहें में रखें ये ना देखें कि इंटरेम हकूमत है क्योंकि अधारे तो अपने काम उसी तरीके से कर रहे हैं चाहे हकूमत दूशी थी या ये वाली आगी है तो ये उन्होंने वक्त चुना है ज्यादा अफरत अफरी पहलाने का हिजान पैदा करने का और किसी तरीके से ईलेक्शन को पोस्टपॉन कराने का डिले कराने का तो अल्ला के फद्रु करम से आप देखेंगे हम आएंदा आने वाले दिनों में आप देखेंगे उनकी और काफ़शें अगर होंगी बी तो आम उनको नाकाम करेंगे और इन्शालला पाकिस्तानी कौम एलेक्शन वक्त पर और सही तरीके से दिखागर पूरी दुनिया को बताएगी कि हम नॉर्मल्सी की तरफ जैसे जा रहे हैं ये सफर हमारा जारी रहेगा और कोई दुश्मन इसमें रिकावट नहीं डाल पाएगा इन्शालला ओर मैं आगे आप से बात करूंगा फॉज के किर्दार के ओपर भी डेफिनेटली बहुत-बड़ी तादाद में मंगा गया है और फॉज बहुत जादा इंगेज है मैं काकर साब की तरफ आता हूँ काकर साब यह बहुत बड़ा सालिया है सर के पीके में भी हुआ है यह बलुचिस्तान में भी हुआ है दो ऐसी जगहों पे हुआ है जहां अल्रेडी लॉइन और सिच्वेशन वेश्चन मार्क सर कैसे देखते हैं इसको बहुत शुक्रिया डॉक्साप सबसे पहले मैं आज जब गया फातिया खानी के लिए रहसानी हाउस तो मैं जमाल को वहां देख रहा था तो मेरे जहन में कई खत्शात कई खौफ मुझे घेरे में ले रहे थे और मुझे समझ नहीं आ रही थी कि इस कमसिन नौजवान के साथ जो के शायद अभी तक नौजवान के लाने के लाइक भी नहीं है मैं क्या बात करूंगा मुख्तलिफ ऐसासाथ से मैं गुजर रहा था लेकिन आज आज आपके इंट्रिव्यू में जब मैंने इसे सुना तो मिझे एकबाल का मिसरा याद आया है कि शायद उन्होंने इसी क इता फरमाए जो इसके वालिद एक हद तक अदा करते हुए शहादत के दरजे पर पहुंचे और शायद दिल में उसके और भी बहुत सारे अर्मान होंगे जिनका शायद वो खुद ही विटनस था खुद ही गवा था अल्लह तहला वो गवाई जमाल के जरीए इस दुनिया म इसके पिलिए और चाहरों की शहादत किसी सूरत हमारी शहादतों से उसकी एहमिएश्यत नक्म है ना हारूं की हुब वतन किसी लिहाद से कम थी ये ऐसे दरद हैं जो समझ में नहीं आरी है के इसको मैनेज हम कैसे करें लेकिन यस नसमझने के बावजूद यقीन कामिल मेर यही है कि यह मैनेज हो रहा है मैनेज इसलिए हो रहा है डॉक्ट साब कि इस पूरे इन्वाइर्मेंट में जिसके तरफ शाहिद दोजी साब ने भी इशारा किया वाहिद यह मुम्लिकत है जो के इस टर्रिरिजम की मैनेज को अपने रिसूर्संसि पर अपने बल्बूते पर लड़ रही है किस रत्त कामियाभी से लड़ी है कहां कहां उसको नाकामिया हुई है इस पर बड़े खुले दिल के साथ खुले जहन के साथ हमें इसको एक्जैम्न भी करنا चाहिए हमें इसे वैल्यूएट भी करना चाहिए और ऐसे होसला मंद लोगों को जिनके लवाइकीन ये दर्द मेरे और आपके इमेजिनेशन से बियांड है में नहीं अंदाजा कि ये लोग किस कर्ब से गुजर रहें अगर इस कर्ब में ये कौम को इदारों को माश्रे को इतना होसला दे सकते हैं तो हम भी सैनिटी प्रिवेल करते हुए शायद इस जंग पर और इस दर्शदगर्दी पर इन्शाबला जरूर काबू पालेंगे कितनी देर में पाएंगे ये तो वक्ती बताएगा लेकिन ये यकीने कामिल मुझे होता जा रहा है कि अब काबू जरूर पालेंगे चीक है मैं इलियास बलोर साब आपकी तरफ आता हूँ इलियास बलोर साब क्या वजवात है कि ये जो बेलकौमी ताकत ने हैं जिस तरह अलेक्शन कमिशन ने का जिस तरह भी आपने देखा कि लोधी साब ने भी बताया है कि जी बहुत बड़ी ताकत रिस रीजन की ताकत दुश्मन कुवतें मिलकर दोजार अठारा के अलेक्शन को सबुताश करना जाए और डॉक्ट साब जो बिलोर साब ने सिक्यूरिटी के आवाले से जो बात की थी उसमें रती बराबर भी रती बराबर भी गुनजाश नहीं है कि उसको एहमियत ना दी जाए उसको समझा न जाए उसको संजीत की से नहीं लिया जाए इसने बड़ी तबाई मचाई है खुदारा जो लोग है उनको इसको अब भी बाकी लोगों की जिन्दगियों के लिए उस सई पैराय में देखना चाहिए ये तंज नहीं है ये एक हकीकत है जिसको उन्होंने आशकारा किया ठीक है बलोड साब क्या कहते है मेरे सवाल पी जाए साब बात ये है कि जैसे जैनल साब ने का बड़ाज करने की कोशिश करें जिसकी मर्ली है हमने कल से दोबारा तो कल गुजर गया है हमने अलेक्शन की मुहिम शुरू कर दी है हाजी गुलामें बलोड 31 पे खड़े हैं ने 31 पे हमने कल से उनकी मुहिम शुरू कर दिये हम अलेक्शन के और इंशालला लड़ेंगे हमारी पार्टी का ये फैसला है हारून जीत रहा था दो सो परसंट जीत रहा था हाजी बलोड भी इन्शाला जीतेंगे आप देख लें मैं समयता हूं कि एंपी की पॉजिशन बड़ी अच्छी जा रही थी पता नहीं हमें क्या नज़र लगी है क्यों ये हाथसा हुआ अपने मुल्क के लिए अपनी कौं के लिए हारून का एक मुझे सुनने में आया है मैं उसे टीवी पे मुझे सुनाया गया है मैं तक्रीर की थी हारून खान ने जी एच्क्यू में दो हजार तेना में और उसका कुंसुर्त इसे का ता मेरे बाप को दारेशाब ये दीसी सहादत के हमारे गर में कहले शबीर बलोर शहीद हुए थे जो अकेले बेटे थे वुलारन बलोर थे फिर उसके बाद बशीर बलोर शहीद हुए जो हारून के वालत थे फिर तबी मौत मरा इसका चोटा बाई हारून का अब हारून शहीद कर देखिया उस घर में कोई भी नहीं रहा बशीर के गर में कोई भी बेवाद हो बैठी ये नहीं कि मैं आपको ये जल बात को कर रहा हुए लेकिन नहीं है दिन अंदर से रो रहा है और ये क्यों हुआ ह इसमें हमारी स्रकूर्टी की बहुत ज़्यादा हुआ है अगर देखें जब पहले एलेक्शन होते थी पहले बहुत पहले तो हम तो एक पराने प्राने फालिटीशन फैमिली है हमारी तो एक एटी एट से लेक्शन दा रहे है तो उफ हर वकत होता था जब आता सा पुलीस कुछा ही ती मदें आज लागर को वार्च कर ले दिटी हां जी आप पहुंचें वहां बार लोगों से आने से पाले प्लीस वहां बचिए थी सर्च करती अभी हमें लेटर आज लेटर मिले है हमें कि यह में तीन दिन पेले हो एज दिन पेले बताना जाएं आए यह श्ट earlier we have lost everything of us we have lost everything of us that's all we have lost everything we have lost everything inaudible i would say by the time we operate it in ugly बेश्ग बेश्ख बेश्ख के आपके जगत इस वक्inizi ए चो आपके जो तकलीफ है को दो बंधुबार कि साथे हमे पर पे शुथ कोरें 전 गम्मीरियुक हैं वेल्कम बेक खालिद नाइम लोडी साहब अफ़ाज़ पाकिस्तान इस वक्त कई महाज़ों पे लड़ रही है और आप जिस तरीक से आपने बताया है कि जी बेल्लकौमी ताकतें ताकत वर बड़ी ताकत और इस रीजन की ताकत और दुश्मन पुवतें और कई अजिंसियां जिस तो पाकिस्तान के खलाब साधिश कर रही है और आप से बेतर क्या पता होगा सर इस मौकर पे आप आजिए पाकिस्तान ये सारी जंगे लड़ रही है सीपेक के सिक्यूरिटी भी है सर पुर्बानी भी दे रही है उसके इलावा इंटर्नल एक्स्टर्नल सारे थ्रेट्स के साथ अलेक्शन का भी उसको बहुत बड़ा इस्सा मांग लिया गया है क्या कहेंगे सर ये फौर्ज कहां कहां इन चीजों को समाल सकेगी बजाहिर कोई नैशनल एक्शन प्लान पे भी काम नहीं हुआ और कोई ऐसा इकदाब नहीं उठाये गया जिसके उपर एक ऐसी फोर्ज काइम की जाती जो आगर वो बीस नुकात पर काम कर लिया जाता तो आज फौर्ज के उपर लोट कम पड़ता जी जैके जी अच्छी तरह समझे लिए हैं डॉक्टर आप के इस कौम ने इस फौर्ज को काइम रखने के लिए इसके ट्रेनिंग के लिए इसको जो इज़त दी है इस पर जो इनसार किया है इस पर जो ट्रस्ट की है उसके जवाब में फौज कौंस्टिचूशन के दारे में रहते हुए कौम को जिस सीज़ की भी जुरूत पड़ेगी जब भी पड़ेगी दिल और जान के साथ अदा करेगी आपको पता है जब अलेक्शन कमिशन आफ पाकिस्तान ने फौज को यह टास दिये छे टास दिये थे और वह असान नहीं है कि प्रिंटिंग के वक्त भी आप उनकी इफादत करें अंदर भी खड़े हों बाहर भी खड़े हों तो फौज बड़े राम से यह कह सकती थी कि जी हमारे पास इतनी मैन पावर नहीं है लेकिन उन्हों ने आप उसमें बैटके सोचा कि हम इसका क्या हल करें और आपने देखा उन्हों ने डेड़ लाक रिजर्विस्ट बलाए और लबैक का उन्हों का जी जो भी काम आप हमें देंगे हम करेंगे तो हम इस चीज़ में मेरे खाल फौज बलीव करती है कि हम कौम की खिदमत करते रहेंगे अगर कुछ लोगों को कुछ शुकू को शुबात हैं वो खुद बखुद दूर हो जाएंगे वक्त उसको दूर कर देगा जिसके जिन हलात में हम हैं उसमें कुर्बानी पूरी कौम डेरी है तो कोई वज़ा नहीं कि फौज किसी से पीछे रहे फौज बलके हरावल दसने के तोर। पे कुर्बानियों में सबसे आगए और इस वक्त नहीं है फौज की कुर्बानियों गिनवाने का क्योंकि इस अब vak्त जो अब भी कुर्बानियों हुई हैं में वो बहुत अजीम कुर्बानी है उनके मकाबले में बागी सब कुर्बानी हेच है जैसे भी अल्यास बल्योर साब बात करें थे जो उनका दुख है वो आप भी सुन रहे थे मैं भी सुन रहा था हम जितनी मर्दी गुफ्तुगू करें जितनी मर्दी बात करें उनका कैसे चटान की तरह खड़ें तो मुझे तो साफ नजर आ रहा है कि ये दुश्मनों की जो हार है उनकी जो हजीमत है वो सामने लिखी है तिरफ ये है कि जैसे आप कह रहे थे कब खत्म होगा आप टाइम की बात कर रहे थे मेरे बाई जब तक अवानिस्तान में अमन नहीं होत का ये मामलात ऐसे चलते रहने का इमकान है बहुत सारी चीज़ें अमप्रमेंट कर रहे हैं बहुत सारी चीज़ें वर्ट कर रहे हैं लेकिन अंदर से कुछ ने कुछ हो जाता है आप दौा करें जब ये बाड मकमल हो जाएगी जब वान मुझाहिदीन वापस चले तो इन्शालला यहां पर भी जो है वो सारी बातें ठीक होने लगेंगी लेकिन एक चीज़ का आपको एसास होना चाहिए कि जब आप कह रहे हैं कि हम सी पैक बनाएंगे तो गिन लें वो फोर्स जिनको सी पैक वारा नहीं खाता जो ये नहीं चाते कि चीन जो है वो बहरे ह खुले तो ये एक क्लैश अफ इंटरेस्ट है और क्लैश अफ इंटरेस्ट की मैनिफेस्टेशन फिर यही होती है जो आपको नजर आ रही है लेकिन मुझे यकीन है कि इस बाहिमत कौम को कोई हरा नहीं सकता और अल्ला ताला के फदल करम से उसने हमें ऐसी ताकत दी है आट चला जाएगा इन्शाला ठीक एक सवाल दरूर पूछूंगा इसका जवाब चाओंगा फिर कौकर साब की तरफ आता हूं सर एक बड़ी इतला है उसकी आप तदीक कर सकते हैं क्योंकि आप उसके सरवरा भी है कि नियॉक फ्लाइट पी आईए की जो नियॉक फ्लाइट है वो जो खाकान अबासी साब के दौर में इसको खत्म कर दी गई थी सस्पन कर दी गई थी अक्तूबर में बहाल हो रही है तो सर इसके उपर जरा अगर हमें दो बता दें को कि आप एवियेशन के सरवरा भी हैं जो हमारी इतलाएत है वो कहां तक सही है फिर मैं आगे जौँ अगर मैं आपको ये कहूँ कि जो चार दिम्मेदारी मुझे दी गई हैं जो सबसे ज्यादा मेरा वक्त कंद्यूम करती है दिम्मेदारी वो यही है जिसका अब जिकर कर रहे हैं ये चीज़ जीज़ जेरे गोर है अभी इसका फैसला नहीं हुआ इसलिए मैं हत्मी तोर पे कह नहीं सकता हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ऐसे अकदामात जो पाकिस्तानियों के लिए पाकिस्तान के लिए पे आई ए के लिए ज्यादा सूदमन नहीं है उन पर नजरसानी की जाए लेकिन आपको पता है कि जो इंटरेम हकूमत है उसकी पॉलिसी साधी या नई करने के लिए बुलाया गया लेकिन फिर भी हम अंदर अंदर ऐसे काम कर रहे हैं आप देखेंगे इन्शाला कि जाने से पहले कम जो मेरी अक्तूबर में एक्तूबर में नियॉप फ्लाइट जो है वो इन्शाला जारी हो जाएगी डेट मैं नहीं देता लेकिन मुझे उमी जो ये इंटरनेशनल कुवतें ये सारी दुश्मन कुवतें सबोताश करना चाहती हैं और इसमें चले सिक्यूरिटी फोर्स का लैप्स है या जो भी वो कुर्बानी दे रहे हैं जो भी है आप उसको बहुत अच्छी तरह देखते हैं सियस्तदानों का क्या रोल है सर इस नन डिमोक्रिसी का दबा था या नन इलेक्टड गवर्मेंट का दबा था वो फेड हो रहा है आईस्ता हिस्ता और इस फेडिंग में पाकिस्तान जाहरे कॉन्फिडंस गें कर रहा है बतारे रियासत बतारे माश्रा और उसको जो फैसले होंगे उस पे ज्यादा आपको हो रहा है जिस से इंटरनाशनल कम्यूनिटी को शायद ज्यादा तकलीफ है पिछले 20 साल उन्होंने हमारे हाँ जो पॉलराइजड व्यूज है उसको बन्याद बनाके हैंडल करने की कोशिश किये पाकिस्तान के साथ मामलात अब जब वो सेटल्ड एक सेंट्रल पोजिशन म होगा यह मुझे एक बन्यादी वज़ा नजर आ रही है कि इसको टागेट किया जा रहा है हिट किया जा रहा है सहसदानों को मेरे ख्याल में इस वक्त बहुत ज्यादा प्रोफांडनस बुर्दबारी और डेप्त का मुझारा करना पड़ागा अगर हम सतही अंदाज में च स्टेक लगा देंगे ठीक है बलोर साब बिलकुल मेरे पास एक अग मिनिट है मैं चाहूंगा कि क्या क्लेक्टिव जिम्मेदारी है सियास्टदानों की इस मौके पे बलोर साब लाइन पे हैं हमारे आचा मेरा खाल है बलोर साब लाइन पे ने है तो मैं जरा नाईम लोदी साब की तरफ आ जाता हूँ एक चीज़ नाईम लोदी साब आप से पूछना चाहूंगा कि सियास्टदानों की कलेक्टिव क्या जिम्मेदारी होनी चाहिए इस जो सबसे बड़ी है वो तो यकजहती की है कि आप ठीक है सियास्ट कीजे जब आप एक दूछे पर लगाते हैं तो एक हद से आगे ना जाएं जैसे कि आप आप देखते रहते हैं कि कुछ लोग यहां तक लगा देते हैं अपने सियास्टदानों पर कि वो पार्टी या वो सियास्टदान दुश्मन से मिला हुआ है यह तो बिल्कुल जुद दुश्मन का बयानी है उसको आगे बढ़ाने की बाथ है तो हम चाहे हमारे नजरियात कुछ भी हो चाहे आप लेफ्ट एक्स्ट्रीम पर हो या राइट एक्स्ट्रीम पर हो लेकिन जो पाकिस् coses ने हैं जिस पाकिस्तानी को बहुत सारे लोग पसंद करते हैं, खुदा के लिए उसको एन्टी पाकिस्तान, एन्टी स्टेट, फजदार, इस किसम के ऐलकाब न दें, कि फलाने से उसका तालका ये बिलकुल वो बियानी है जो के दुश्मन चाहता है कि इसको आगे बढ़ाया जाए ताकि हमारी ससाइटी में रिफट पैदा हो सिसाइटी को जोड़ें सियासेदान और आपस में बाकी ठीक है नजरियात पर बात हो सकती है मैनिफेस्टो पर बात हो सकती है लेकिन एक दूसरे पर इस कदर लजामात न लगाएं जो के बहुत गंबीर नौयत के हैं ये मैं समझता हूँ के उनकी दिम्मधारी है इंस्टूशन के साथ स्टेंड आफ के बजाए अंडरस्टेंडिंग पैदा करें क्योंकि पाकिस्तान तरक्की कारी नहीं सकता जब तक के इंटर इंस्टूशनल अब हार्मनी जब तक नहोग इसके लिए बहुत जरूरी है कlles स्टेंडूशन इससलिं के साथ सबसे बड़ी जम्मधारी है तो साफ उ शफाफ उ शफाफ उलैक्शन करने हैं सर निकरा हुकूमत की सबसे बड़ी जम्मधारी है इलेक्शन कमिशन ने पूरे पिछले कह रहे हैं कि ये रिकिंग हो रही है बाद में अब देखेंगे कि इन इलेक्शन को सबसे शफाफ इलेक्शन कहा जाएगा इन्शाला बहुत बड़ी बात है। पूरी कोम आपके साथ है और नवाबजाधा जमालरहीसानी साथ आपके के जञभात पूरे कौमने सने हैं और यगनना पूरी कौम आपके साथ है हम सब आपके साथ हैं आपको अपने वालज से भी जज़ादा पाकिस्तान के खिदमत siat e झाल